हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। VIDYA SAMBAL YOJNA के तहत शिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन, salary 45,000 यहाँ पर दी जाएगी TEACHERS को। पूरे भारत से जो है यहाँ पर अप्लाई किए जा सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, एज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, वो सारी चीजें इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक हैं ध्यान से वीडियो सुनिएगा। किस पोस्ट की vacancy है ये सारी चीजें नोटिफिकेशन में दी गई है। तो vacancy का जो नोटिफिकेशन है 28 फरवरी 2024 को जारी किया गया है for empanelment of guest faculty in VIDYA SAMBAL YOJNA session 2024-25। सबसे पहले सब्जेक्ट देखें, botany, zoology, biotechnology, microbiology, law, physical education teacher, drawing and painting, maths, physics, computer और सोशल साइंस TEACHERS की vacancy है। साथ में कॉमर्स वाले कैंडिडेट की भी vacancy है, फार्मेसी की है vacancy, लॉ कैंडिडेट के लिए vacancy है। अगर हम पोस्ट की बात करें तो दो पोस्ट पर vacancy जारी की गई है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अगर आपने मास्टर डिग्री 55% मार्क्स के साथ में आपने गेन की है, साथ में यूजीसी नेट, सेट, स्लेट या पीएचडी कुछ भी आपने किया है तो बिल्कुल असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। एसोसिएट प्रोफेसर में पीएचडी कंपलसरी होता है, बस असिस्टेंट प्रोफेसर में कंपलसरी नहीं है पीएचडी। जिन्होंने यूजीसी नेट क्लियर किया है, सेट किया है, ठीक है, राज्य का जो है स्लेट किया है, पीएचडी की है, बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है, कोई भी अनुभव नहीं चाहिए, फ्रेशर बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अब जो है यहाँ पर हम नंबर ऑफ vacancy देख लेते हैं। जैसे कि सोशल साइंस हिस्ट्री के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एक vacancy है, स्टार लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर जो है vacancy की संख्या जो है वो बढ़ाई जा सकती है। ठीक है, अभी जो है कॉमर्स के कैंडिडेट के लिए कॉमर्स एंड मैनेजमेंट की एक vacancy असिस्टेंट प्रोफेसर की है, कंप्यूटर टीचर की दो vacancy है, फिजिक्स की जो है दो vacancy है। उसके बाद जो है अगर हम ऊपर देखें बॉटनी में तीन vacancy असिस्टेंट प्रोफेसर की है, एक एसोसिएट प्रोफेसर की, जूलॉजी की एक एसोसिएट प्रोफेसर की है और तीन असिस्टेंट प्रोफेसर की। इसी तरीके से सभी की आप देख सकते हैं वाइल्ड लाइफ साइंस तक एक vacancy है एसोसिएट प्रोफेसर की सभी में, असिस्टेंट प्रोफेसर में तीन तीन vacancy है। ठीक है, तो कुल जो है अगर आप देखेंगे यहाँ पर टोटल तो botany, zoology, biotechnology, microbiology, law, drawing painting, physical education, maths, wild life science और यहाँ तक जो है चार चार कुल पदों की संख्या है। ठीक है, उसके बाद एक दो एक दो इस तरीके से है। तो क्वालिफिकेशन मैंने आप लोगों को बता दी है। यहाँ पर जो है फीस कितनी लग रही है तो वो आप ध्यान में दें। Interested candidate are required to deposit two fifty, दो सौ पचास रुपए यहाँ पर एस सी एस टी कैंडिडेट को छोड़कर जितने भी कैटेगरी हैं सभी की, जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी सभी की दो सौ पचास रुपए लग रही है। बाकी जो एससी एसटी कैंडिडेट है तो उनकी हंड्रेड रुपीज है केवल।
ठीक है, तो डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवाना होगा registrar university of Kota, Kota के नाम से। ठीक है, तो बैंक में जाके आप बनवा सकते हैं डीडी, और आप लोगों को भेजना होगा। बस फीस जो है वो ज्यादा नहीं लग रही है। एप्लीकेशन फॉर्म की अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को इसी नोटिफिकेशन में मिलेगा। सैलरी यहाँ पर लिखी है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो अगर आप मंथली, मंथली अगर आपको यहाँ पर सैलरी मिलती है तो 45,000 यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर की। अगर आप, अ, पीरियड वाइज लेते हैं तो 800 रुपये आपको पर पीरियड। ठीक है, 52,000 मंथली इनकम रहेगी एसोसिएट प्रोफेसर की, 1,000 रहेगी यहाँ पर अगर आप घंटों के अकॉर्डिंग यहाँ काम करते हैं, मंथली आपकी रहेगी 52,000। सैलरी काफी अच्छी है, एप्लीकेशन फीस भी ज्यादा नहीं लग रही है। उसके बाद जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपको इसी में मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। नीचे थोड़ा सा आएँगे आप, ये देखिए यहाँ पर जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा, जिसे आप लोगों को डाउनलोड करके फिल करना है, डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है। एस सी एस टी को हंड्रेड रुपीज का, बाकी जो है कैंडिडेट को टू फिफ्टी रुपीज का। ठीक है, बस इतना ही आपको करना है। बाकी जो है आप लोगों को लिंक शेयर किया जाएगा ताकि और भी चीजें आप लोग पढ़ सकें। जहां भी आप आवेदन करते हैं वीडियो को सुने, साथ में जो है लिंक दिया जाता है ताकि आप नोटिफिकेशन को और भी अच्छे तरीके से आप पढ़ें और उसके बाद जो है अप्लाई करें। तो पूरे भारत के कैंडिडेट अगर, अ, मास्टर डिग्री किया हुआ है 50% मार्क्स के साथ में, UGC NET, SET, SLET, PhD किया हुआ है तो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कोई भी जो है एक्सपीरियंस यहाँ नहीं मांगा गया है। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, मेन वेबसाइट पर आना है। जैसे ही मेन वेबसाइट पर आएँगे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को news, इवेंट या सर्कुलर्स ये दिखाई देगा। तो उसमें थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर देखेंगे आप date 28 फरवरी 2024, ये शॉर्ट नोटिस है जो उसी दिन जारी किया गया है। उसके बाद detail notification for empanelment of guest faculty in VIDYA SAMBAL YOJNA 2024-25, इसी पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। साथ में जो है नीचे तक स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप लोगों को वहां पर एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा।
तो मुझे नहीं लगता कि अब कोई भी जो है डाउट रहने वाला है किसी भी कैंडिडेट के लिए, कैसे अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशन क्या है, कितनी पोस्ट है, कौन-कौन से सब्जेक्ट है, सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगी। ये आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ मिलेगा, ठीक है। तो मैंने दो बार जो है आप लोगों को सारी चीज़ें बता दी हैं। तो चलिए, और भी जो है vacancy किसी भी राज्य की शिक्षक भर्ती से जुड़ी आती हैं, नोटिफिकेशन जैसे ही जारी होते हैं आप लोगों को सूचना वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। रेगुलर बने रहें। जिन भी कैंडिडेट का सब्जेक्ट नहीं आता है अगर, तो बिल्कुल आगे आप लोगों के लिए vacancy आएगी, आप लोग ध्यान में रखें, चैनल पर बने रहें और रेगुलर जो है वीडियोस देखें, क्योंकि अगर date निकल जाती है तो उसके बाद जो है आप लोगों को भी दिक्कत आती है, परेशानी होती है कि हमें यहाँ पर जो है अप्लाई करना था बट यहाँ date निकल गई। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.